हेलो गाइस टेक्नो फाहद में आप लोग का सुवागत है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे SBI के न्यू अपडेट के बारे में दोस्तों जैसे कि आप लोग को पता ही होगा कि Fraud Transaction काफी जादा होने लगे हैं काफी लोग के अकाउंट से पैसे निकल जाते हैं उनको पता तक नहीं होता है तो इस चीज को लेकर SBI की तरफ से एक नए अपडेट आया है Cash Withdrawal को लेकर उसमें कुछ चेंजेस के गये हैं ताकि आपका कोई भी Fraud Transaction ना हो पर अगर आप SBI के ATM में जाके Cash Withdrawal करते थे तो वहाँ पर क्या करना होता था सिर्फ आपको अपना Amount फिल करना होता था उसके बाद अपना आपको MP मतलब आपका जो debit card का पीन होता है उसको फिल करने के बाद आपको संबिट करने के बाद आपका transaction successful हो जाता था लेकिन अब ऐसा नहीं होगा अब SBI की तरफ से एक नया मतलब update आया है इसमें मतलब ये जो update आया है मतलब fraud transaction को देखते हुए SBI ने इस कदम को बढ़ाया है तो यहाँ पर अब आपको क्या करना होगा अब अगर आप SBI के debit card से SBI के ATM में जाके cash withdrawal करते हैं तो वहाँ पर आपको amount अपना fill करना होगा उसके बाद अपना pin number डालना होगा pin number जैसी डालने के बाद आप sumbit करते हैं तो उसके बाद आपके register mobile number पर four digit का एक OTP आएगा उसको fill करने के बाद ही आपका transaction successful होगा तो यह मतलब आपकी security purpose के साब से काफी अच्छा है यह मतलब feature मुझे लगा और यह मतलब जितने भी bank है इन सभी bankों में भी आपको बहुत जल देखने को मिलेगा क्योंकि यह fraud transaction और scam से बचने के लिए काफी अच्छा features है और आपकी security security मतलब आपका bank account secure रहे इसके लिए भी काफी अच्छा यह features है तो मतलब अब आपको SBI के debit card पर यह features देखने को मिलेगा अगर आप SBI के debit card से SBI के ATM में जाके cash withdrawal करते हैं तो वहाँ पर आपको amount डालने के बाद अपना pin number डालने के बाद उसके बाद आपको अपना OTP भी डाल आपका transaction जब तक successful नहीं होगा तो यह service काफी मुझे अच्छी लगी और जितने भी bank है इन bankों में भी आपको बहुत जल देखने को मिलेगा यह fraud transaction और scam से बचने के लिए काफी अच्छा यह features है तो यह सभी bankों में और सभी bankों के ATM में service आनी चाहिए उसके लावा दोस्तों आप लोग कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताएगा कि आप लोगों में से कितने लोग के साथ ऐसा हुआ है कि वो SBI का debit card लेके SBI के ATM में गए हैं उन्हीं अगर cash withdrawal किया तो वहाँ पर उनसे OTP की requirement की गई है या नहीं की गई है उसके लावा आप लोग को यह features कैसा लगा SBI का क्या यह जो है सभी बैंकों के ATM में यह features होना चाहिए दोस्तों मुझे इसके बारे में भी comments में जरूर बताएगा दोस्तों मुझे अमीद आपको इस वीडियो से कुछ help मिली होगी अगर help मिली हो तो इस वीडियो को like करिए share करिए अगर आप चैनल पे लाएं तो चैन